Hello friends, INVESTFOREVER में आपके एक बार फिर से स्वागत है। एंड uh, काफ़ी टाइम बाद यहाँ पर वीडियो आ रही है और अब जो वीडियो आएंगी वो रेगुलर बेसिस पे आएगी, एक दिन का भी डिले नहीं होगा और जितनी हो सकेगी मार्केट से अब मार्केट के बारे में update as well as stocks और निफ्टी और जो भी यहाँ पर चल रहा है, जो भी क्राइसिस चल रहा है, जो भी वॉर से रिलेटेड या मार्केट में जो भी चलता रहता है उससे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको आ, हमारे चैनल पे यहाँ मिलती रहेगी। और ऐसी अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल INVESTFOREVER को सबसे पहले तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट और ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि जब भी कोई वीडियो हम डालें तो आपको सब, सबसे पहले वीडियो मिले और यहाँ वीडियो को आप पूरा देख सके। और किसी को भी कोई भी क्वेश्चन है, कोई क्वेरीज है तो हमें नीचे कमेंट कर सकता है और हमारे फाइनेंशियल सर्विस का लाभ उठाना है तो इस नंबरों पे आप हमें कांटेक्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सारा अपडेट यहाँ पर मिलता हुआ नजर आएगा। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं और जानते हैं आज एक पर्टिकुलर कंपनी के बारे में जिसका नाम है यहाँ पर KKALPANA INDUSTRIES LIMITED। इस कंपनी से रिलेटेड हम यहाँ पर आज जानेंगे, देखेंगे ये कंपनी एग्जैक्टली है क्या, क्या करती है, क्यों यहाँ इस कंपनी के बारे में यहाँ पर बताया जा रहा है। तो सबसे पहले तो बताना चाहता हूँ, एक हमारे सब्सक्राइबर है, हमारे व्यूअर्स कह सकते हैं, उनकी एक क्वेरीज है KKALPANA से रिलेटेड, तो मैंने सोचा इसके रिलेटेड जानना भी चाहिए। कंपनी इंटरेस्टिंग भी लगी, कंपनी यहाँ पर अच्छी भी यहाँ पर लगती हुई नजर आ रही है, चार्ट पे यहाँ पर अच्छी नजर आ रही है, यहाँ पर फाइनेंशियल्स के बेसिस पे। तो यहाँ पर इस से रिलेटेड वीडियो है। बट एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ, बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है और जितना हो सके सपोर्ट करना है हमें। तो यहाँ पर KKALPANA से रिलेटेड हम क्वेश्चन यहाँ पर जानेंगे इस कंपनी के बारे में। तो सबसे पहले कंपनी करती क्या है वो जान लेते हैं, आ, क्योंकि कंपनी के बारे में अगर जानेंगे तभी जाके इसमें आ, कंपनी में इन्वेस्ट करने का मजा भी रहता है। KKALPANA INDUSTRY LIMITED engage in the manufacturing and sale of polyvinyl chloride, polythene as well as anti-fab and EP compounds. The company mainly caters to wires, okay, caters to wires and, and cables, packaging, footwear and consumer durable industry. तो कंपनी का जो बिजनेस है वो कहीं ना कहीं प्लास्टिक, पॉलीथीन से रिलेटेड यहाँ पर ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। और ये जो कंपनी है ये जो प्रोडक्ट्स बनाती है ये मोस्टली उन कंपनीज के लिए प्रोडक्ट्स बनाती है जो वायर्स एंड CABLES में यहाँ पर काम करती हुई नजर आती है, PACKAGING में, FOOTWEAR में, as, as well as consumer durable में कंपनी जो इंडस्ट्री काम करती है उनके लिए कंपनी काम करती हुई नजर आती है। लार्जेस्ट पॉलीमर है, ओके, पॉलीमर कंपाउंडर है in India and market leader in P compound, caters to low and medium cat voltage power. यहाँ पर अगर इस कंपनी के बारे में और भी जानना है तो बहुत सारी चीजें यहाँ पर इस कंपनी से रिलेटेड आपको यहाँ पर आ, पता चलती हुई दिखाई देगी। तो यहाँ पर देख लीजिए, voltage power cable industry supported by diversified product use for manufacturing belts, wires, control and instrumentation cables. तो यहाँ पर इन CABLES से रिलेटेड यहाँ पर प्रोडक्ट बनाती है। इसके अलावा यह पी एंड PVC कंपाउंड से रिलेटेड, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, जितने भी ये पर्टिकुलर ये प्रोडक्ट्स बनाती है कंपनी उनके लिए को ही सर्व करती है। इंजीनियरिंग प्लास्टिक्स में कंपनी काम करती हुई नजर आती है। इसके अलावा पॉलीविनाइल क्लोराइड की बात करें तो वहाँ से 23%, पॉलीथीन से 68% का यहाँ पर रेवेन्यू आता हुआ दिखाई देता है। और इसके अलावा यहाँ पर ग्रैनुअल्स, स्काल्प्स एंड अदर से 9% ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। तो ये कंपनी अगर हम बात करें जियोग्राफिकल ब्रेकअप की तो 77% इंडिया से आ, और बाकी 23% यहाँ पर बाहर से ये कंपनी का एक्सपोर्ट होता है, वहाँ से रेवेन्यू आता हुआ दिखाई देता है। तो चौबीस कंट्रीज में यहाँ पर इनके प्रोडक्ट्स जाते हुए दिखाई देते हैं, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं। Argentina, Algeria, Brazil, Uruguay as well as Bangladesh, Nepal, Croatia etcetera. यहाँ पर अलग अलग कंट्री में यहाँ पर इनके प्रोडक्ट जाते हुए दिखाई देते हैं। कंपनी की बात करें तो ये के ई आई इंडस्ट्रीज आपने देखा होगा, एक बेहतरीन यहाँ पर शेयर भी है इसका। हैवेल्स आपने नाम सुना है, अपार इंडस्ट्री, के ई सी इंटरनेशनल, ये सभी के लिए प्रोडक्ट्स यहाँ पर बनाती हुई नजर आते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं इनकी सेवन मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स है वेस्ट बंगाल में, दमन में, दमन एंड दीप में, दादरा में। आ, इसके अलावा नगर हवेली, नोएडा, यहाँ पर इंस्टॉल कैपेसिटी भी अच्छी खासी है कंपनी की। आ, तो कंपनी यहाँ पर ओवरऑल अगर हम बात करें तो काफी बेहतरीन यहाँ पर नजर आती है। और भी बहुत सारी चीजें हैं इस कंपनी के बारे में, वो आप यहाँ पर जाके देख सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर एक बार इनकी वेबसाइट पर चले जाएंगे तो आपको और भी चीजें यहाँ पर पता चलेगी कंपनी के। देखिए ये कंपाउंड केबल से रिलेटेड यहाँ पर कंपनी काम करती हुई नजर आती है। Anti fab, footwear, engineering, plastic engineering, plastic for appliances, इन इसके अलावा लाइट लाइटिंग, इसके अलावा plastic for electronics, reproduced, reprocess as well master batch and others में कंपनी काम करती हुई नजर आती है। ये इनके सेगमेंट है। रीग्रेनुअल्स मतलब यहाँ पर रिसाइकलिंग करती हुई दिखाई देती है कंपनी। ओके, तो एक बेहतरीन चीज नजर आती है। कलर मास्टर बैच, यहाँ पर CABLES अलग अलग तरीके की यहाँ पर CABLES बनाती हुई नजर आती हैं। और भी बहुत सारी चीजें यहाँ पर जाए, यहाँ ये XL P cables, XL sixty six K V XL P cables, engineering products as well as यहाँ पर पीवी कंपाउंड्स में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। तो एक बार इनकी वेबसाइट पर जाइए, यहाँ पर देखिए किस किस तरीके के प्रोडक्ट्स बनाती हुई नजर आती हैं। इनके बारे में आप गूगल करेंगे कि कहाँ कहाँ ये प्रोडक्ट्स यूज होते हैं तो आपको समझ में आएगा कि एक बेहतरीन यहाँ पर प्रोडक्ट में ये कंपनी काम करती हुई ओवरऑल नजर आती है, जो कि वर्ल्ड वाइड यहाँ पर यूज होते हुए नजर आते हैं। अब बात करते हैं फाइनेंस फाइनेंशियल्स की, तो देखिए कंपनी की मार्केट कैप यहाँ पर अगर आप जाएंगे देखेंगे, छोटी से कंपनी स्टार्ट हुई और आज की डेट में काफी बड़ी कंपनी बन चुकी है और चार सौ इक्यावन करोड़ रुपए का मार्केट कैप है और केवल बीएसई, यहाँ पर बीएसई पे ही ये कंपनी यहाँ पर आपको दिखाई देगी।
एक बार यहाँ पर स्प्लिट कंपनी दे चुकी है, तो इसका फेस वैल्यू 2015 में था, जो कि जो कि यहाँ पर स्प्लिट देने के बाद दो का हो गया है। डेट की बात करें, कंपनी का डेट यहाँ लगातार कम हो रहा है और 39% के आसपास का डेट ही रहा है। इंडस्ट्री पी 27 28 के आसपास है और इसका पी केवल 8 के आसपास है, तो कंपनी काफी यहाँ पर सस्ती भी दिखाई देती है आपको। तिरसठ का इसने हाई बनाया था, फिर 52 वीक हाई, उसके बाद यहाँ पर गिरता हुआ दिखाई दिया था। मार्केट की गिरावट में ये शेयर भी गिरने नीचे आया चालीस रुपए तक और अभी लगभग 47 पे ट्रेड कर रहा है। इसके अलावा कुछ और पॉइंट्स की बात करें तो बुक वैल्यू के आसपास ही शेयर यहाँ पर ट्रेड कर रहा है, इंट्रिंसिक वैल्यू यहाँ पर इसकी 60 के आसपास है। आर ओ सी 14 है, आर ओ ई यहाँ पर 6% के आसपास है और प्राइसिंग कुछ भी यहाँ पर दिखाई नहीं देती। अब बात करते हैं मैक्सिमम एक साल की, तो देखिए एक साल में यहाँ पर कंपनी लगभग यहाँ पर आपके पैसों को डबल कर चुकी है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो 2015 में ही ये, 2005 में शेयर आया दो रुपए के आसपास और बीच बीच में हर्डल्स आते रहते हैं, मतलब ये कंपनी आ, कभी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाती है, कभी आ, थोड़ा सा परफॉर्मेंस डल होता जाता है, जिसकी वजह से ये शेयर ऊपर नीचे यहाँ पर भागता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पर, पर जस्ट because of performance ही ये शेयर इस तरीके के कर्व बनते हुए नजर आते हैं। तो यहाँ पर शेयर को हमेशा ध्यान से, आ, अगर मैं आपको स्टॉक्स अभी बता रहा हूँ तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको अभी ये स्टॉक्स को कूदना है, आपको मतलब है कि आपको इस, इन शेयर को अपनी नज़रों में रखना है और जब भी एक अपॉर्चुनिटी मिले ऐसे शेयर में, ओके, तो ऐसे शेयर में आपको इन्वेस्टमेंट कर, आ, करना है ताकि आप यहाँ पर स्विंग ट्रेडिंग के थ्रू, ओके, यहाँ पर थोड़ा सा टाइम में ही अच्छा खासा यहाँ पर पैसा बना सके। तो इस तरह की गिरावट आती रही है, याद रखिए, और जब भी इस तरह की गिरावट आई है शेयर ने यहाँ पर बाउंस बैक किया है और अच्छा खासा यहाँ पर भागता हुआ दिखाई दे रहा है ये शेयर। अब यहाँ पर बात करते हैं आ, कुछ और पॉइंट्स की, तो देखिए यहाँ पर माइक्रो कैप भी है, तो इस चीज को याद रखिएगा, माइक्रो कैप में इन्वेस्टमेंट भी थोड़ा सा कम किया जाता है। स्टैंड अलोन नंबर्स की अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पर एक कंसिस्टेंट यहाँ पर ग्रोथ थी दो हज़ार मार्च 2019 से, इसके बाद एक लगातार गिरावट हुई, गिरावट के बाद दोबारा यहाँ पर शेयर, तो जैसे कि मैं आपको बता रहा था, जैसे कि चार्ट पैटर्न देख दिख रहा था कि ऊपर जा रहा है नीचे आ रहा है, ऊपर जा रहा है नीचे आ रहा है, इस जिगजैग मोशन में इस तरीके से चलता हुआ दिखाई दे रहा था। तो इसका मतलब ही यही है कि यहाँ पर शेयर कभी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है, कभी यहाँ पर डल इनकी परफॉर्मेंस होती नजर आ रही है। तो इसलिए यहाँ पर इस शेयर की तरफ थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। जब भी नीचे की तरफ यहाँ पर ये शेयर मिले, यहाँ पर आपको प्राइस पे मिले, तो यहाँ पर इस शेयर में इन्वेस्ट करना, बट बट ऊपर जाता है तो यहाँ पर आपको बेच के भी निकलना है। तो यहाँ पर अगर दे, देखेंगे पिछले तीन चार क्वार्टर में हाईएस्ट एवर यहाँ पर सेल्स आती हुई नजर आई है, काफी अच्छी सेल्स यहाँ पर हुई है। एक्सपेंसेस की बात करें, कंपनी ने एक्सपेंसेस भी उसी तरीके से हैंडल किए। देखिए जहाँ पर अलग-अलग कंपनीज यहाँ पर एक्सपेंसेस के रीजन से अच्छा परफॉर्मेंस भी दे पा रही है, कंपनी के एक्सपेंसेस यहाँ पर आ, अपने कंट्रोल किए और जिसकी वजह से परफॉर्मेंस अच्छा खासा है। कंपनी का ऑपरेटिंग मार्जिन ईयरली और क्वार्टरली बेसिस पर बढ़ता हुआ नजर आया है। और नेट प्रॉफिट की बात करें तो ये 14 करोड़ का प्रॉफिट आया है जो कि लास्ट क्वार्टर के बराबर ही है। और यहाँ पर कुछ और पॉइंट्स की यहाँ पर देखते हैं तो ईयरली बेसिस पे कंपनी का परफॉर्मेंस यहाँ पर बेहतरीन है और ईयरली बेसिस पे कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा होना ये एक पॉजिटिव बात है। इसके अलावा यहाँ पर ईपीएस भी कंपनी का बढ़ता हुआ नजर आया है। सेल्स की बात करें ईयरली बेसिस पे तो देखिए कंपनी की सेल्स लगातार यहाँ पर ग्रोथ होती हुई नजर आई है। क्वार्टरली बेसिस पे सेल्स किस तरीके की भी हो बट ईयरली बेसिस पे ग्रोथ होनी चाहिए। और जैसे कि 2020 में क्राइसिस आया था, इस वजह से सेल्स ओवरऑल यहाँ पर थोड़ी सी कम हुई थी नजर आई थी, 2018 में थोड़ी कम हुई थी नजर आई थी, बट दोबारा 2021 यहाँ पर बात करें 2022 में पूरे 12 महीने की, तो 12 महीने की सेल्स हाईएस्ट एवर है जो कि अभी तक नहीं आई थी। इसके अलावा नेट प्रॉफिट की बात करें वो भी हाईएस्ट एवर यहाँ पर नजर आ रहा है। तो कंपनी का परफॉर्मेंस यहाँ पर अब धीरे धीरे यहाँ पर अच्छा होता हुआ दिखाई दे रहा है। रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स भी देख सकते हैं 371 करोड़ के यहाँ पर रिजर्व्स है। ओके, और सितंबर तक एक सौ बावन करोड़ रुपए का यहाँ पर इनके पास बोरिंग थी स्टैंड अलोन में। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम कंसोलिडेटेड बेसिस पे भी बात करते हैं, हाँ तो यहाँ पर सेम ही यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो अभी दिसंबर का यहाँ पर अपडेट हुआ नहीं है, बट अगर देखें तो कंपनी का यहाँ पर थ्री सेवेंटी वन परसेंट करोड़ का यहाँ पर रिजर्व्स भी है, अच्छे खासे रिजर्व्स है और रिजर्व्स भी बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। और बोरिंग की बात करें तो बोरिंग यहाँ पर यहाँ पर कम हुई थी मार्च में, यहाँ पर सितंबर में यहाँ पर दोबारा से इन्होंने की बोरिंग थोड़ी सी बढ़ती हुई नजर आई है। इन्वेस्टमेंट 3 करोड़ का कैश की बात करें तो 11 करोड़ का कैश भी है। और जैसे जैसे इनके यहाँ पर जो भी ये सेल्स करते हैं, जो भी यहाँ पर ऑपरेशंस करते हैं, जो भी प्रोडक्ट बेचते हैं, वहाँ से इनका अच्छा खासा यहाँ पर कैश फ्लो भी आता हुआ दिखाई देता है। इसके अलावा यहाँ पर प्रमोटर्स की बात करें तो प्रमोटर्स का एज इट इज अगर देखिए तो 74.84% के शेयर है। प्रमोटर्स अपने शेयर को यहाँ पर बेचना ही नहीं चाहते, तो ये एक पॉजिटिव चीजें होती है, याद रखिएगा कि यहाँ पर प्रमोटर्स को अपनी कंपनी पे कितना विश्वास है। पब्लिक की बात करें तो पब्लिक यहाँ पर देख सकते हैं, पब्लिक के बाद 25% के शेयर दिखाई दे रहे हैं। बट अगर यहाँ पर देखेंगे कुछ ग्रुप है जिन्होंने अच्छे खासे 14% के आसपास की हिस्सेदारी यहाँ पर ले रखी है, तो यहाँ पर 14 हटा देते हैं तो लगभग लगभग 11% के आसपास की हिस्सेदारी ही यहाँ पर नजर आती है। किसके पास? पब्लिक के पास। तो कम पब्लिक के पास भी ज्यादा शेयर नहीं है, अच्छे खासे शेयर कुछ ग्रुप्स ने एज वेल एज बड़े बड़े लोगों ने यहाँ पर लेके रख रखे हैं। अब बात करते हैं चार्ट पैटर्न की। देखिए शेयर ऑलरेडी यहाँ पर एक बेहतरीन रिटर्न्स दे चुका है अपने लो से। अगर बात करें जब एक गिरावट आई थी कोविड के टाइम से बारह रुपए का शेयर आ गया था, बारह रुपए से ऑलरेडी सिक्सटी रुपीज तक गया, लगभग फाइव टाइम्स आपके शेयर को यहाँ पर आपकी वैल्यू बना दी है। इसके अलावा बात करते हैं कंपनी का परफॉर्मेंस, तो कंपनी का परफॉर्मेंस अभी भी स्टिल है, अब अभी भी अच्छा खासा बनता हुआ नजर आ रहा है। और यहाँ पर देखें तो शेयर ने अपना लो की बात करें तो बार बार यहाँ पर एक सपोर्ट 41 का एक सपोर्ट नजर आता है, जो कि इससे पहले यहाँ पर, इस फिर यहाँ पर और फिर यहाँ पर, यहाँ पर एक बेहतरीन सपोर्ट नजर आ रहा है। और एक कंसोलिडेशन भी हो चुका है, लगभग लगभग अगर हम देखें तो आठ नौ महीने का एक लंबा कंसोलिडेशन भी हो चुका है। परफॉर्मेंस अच्छी आती है, अगले क्वार्टर की, तो याद रखिएगा शेयर एक बूम देता हुआ नजर आएगा। क्यों? क्योंकि एक लंबा कंसोलिडेशन और उसके बाद यहाँ पर आ, ये शायद आ, ये शेयर यहाँ पर अपने जो ये सपोर्ट है, ओके, जो ये रेजिस्टेंस बनाते हुए नजर आ रहा है, उन्हें यहाँ पर क्रॉस करे और क्रॉस करके यहाँ पर ये ब्रेकआउट देके ऊपर की तरफ भी निकल सकता है। क्यों? क्योंकि बार बार यहाँ पर इसी सपोर्ट पर ये बार बार अट, अटका भी है। तो अगर हम यहाँ पर बात करें अभी की, तो अभी देखिए ऑलरेडी यहाँ पर थोड़े से परसेंटेज के लिए मैं आपके कहूँगा कि यहाँ पर इन्वेस्ट करने की आप सोच सकते हैं। थोड़े इन द सेंस कितना, यहाँ पर ऑपरेटर एक्टिव रहते हैं, छोटे शेयर है, तो याद रखिएगा 15 से 20% के आसपास का ही यहाँ पर आपको यहाँ पर गेन मिल सकता है इसके रिजल्ट से पहले। तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा देखना होगा। और चीजें अगर नीचे मिलती है यहाँ पर, ये चीज अगर मैं आपको दिखाऊं लगभग फोर्टी रुपीज के आसपास ये शेयर आपको यहाँ पर मिलता है, फोर्टी वन फोर्टी के आसपास, तो यहाँ पर थोड़ी बहुत बाइंग कर लेनी चाहिए आपको इस केस में। अगर हम यहाँ पर देखते हैं एक छोटा सा यहाँ पर चार्ट, चार्ट भी बनता हुआ नजर आ रहा है, जिसे हम कप विद हैंडल पैटर्न कहते हैं। तो यहाँ पर देख, देखा जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक कप बना रहा है, ओके, एंड कप बनाने के बाद यहाँ पर एक हैंडल बनाता हुआ नजर आ रहा है। और यहाँ पर जिस तरीके से यहाँ पर ये बार बार रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ऊपर जहाँ से जा रहा है, तो ऐस, इसका मतलब सिंपल है कि ये शेयर यहाँ से भागता हुआ नजर आएगा, यहाँ से गिरता हुआ कम नजर आ रहा है। 41 का यहाँ पर एक बेहतरीन सपोर्ट है, तो इस चीज को भी याद रखिएगा। 41 से नीचे यहाँ पर अगर गिरता है तो एक गिरावट हो सकती है, बट 41 पे ही यहाँ पर खरीदने का एक चांसेस भी है। तो 81 के यहाँ पर टारगेट आ रहे हैं, जो कि लगभग लगभग अगर हम यहाँ से देखें तो डबल तक के ही टारगेट नजर आते हैं, लगभग लगभग 68% के यहाँ पर रिटर्न्स नजर आता है। और यहाँ पर एक इस तरीके का अगर ब्रेकआउट हुआ तो याद रखिएगा एक ब्रेकआउट और होता हुआ नजर आएगा, जो कि एक बेहतरीन ब्रेकआउट यहाँ पर नजर आता है। यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक लंबा breakout cup with handle pattern जिसे कहते हैं, ओके, बट डिपेंड करेगा रिजल्ट पे। याद रखिएगा जिस ये ब्रेकआउट होंगे बट कब होंगे, जब इनके रिजल्ट अच्छे आएंगे। रिजल्ट अच्छे नहीं आए तो फिर ब्रेकआउट का कोई मतलब नहीं रहता मेरे अकॉर्डिंग। आ, फिर, फिर तो यहाँ पर ऑपरेटर केवल चाल खेलते हैं या कंपनी में कुछ बड़ा होने वाला होता है तभी कुछ होता है। तो यहाँ पर देखिए एक ये cup with handle pattern, complex cup with handle pattern बनता हुआ नजर आ रहा है, जिसके टारगेट की बात करें तो उसके टारगेट और ऊपर जाते हुए नजर आ रहे हैं, बट रिजल्ट अच्छे आए तब, अगर रिजल्ट अच्छे नहीं आते तो उस केस में यहाँ पर निकलना ही एक असमझदारी रहेगी। फिर शेयर ऊपर जाए या नीचे जाए, ऑपरेटर कहाँ पर भी लेके जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता, बट हमें यहाँ पर सेफली प्ले करना है, हमें अपनी स्ट्रेटेजी के थ्रू काम करना है, हमें यहाँ पर आ, काम करना है, हमें लालच नहीं करना। तो इस चीज को फिर यहाँ पर ध्यान देना है। 241 का फिर टारगेट आ रहा है, बट रिजल्ट के बेस पे याद रखिए रिजल्ट नंबर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। नंबर अच्छे खासे आ रहे हैं तो चीजें ऊपर जाएगी, नंबर बेकार आ रहे हैं तो फिर यहाँ पर चीजें नीचे आती हुई दिखाई देगी, जो कि हम यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर नंबर अच्छे आए थे तो यहाँ पर ऊपर गई, नंबर अच्छे नहीं आए तो चीज़ें नीचे आई, फिर नंबर अच्छे आए तो ऊपर गई, फिर नंबर अच्छे नहीं आए तो नीचे आई। तो ये खेल इसी तरीके से होता हुआ नजर आ रहा है। रिजल्ट अभी तक यहाँ पर अच्छे खासे आ रहे हैं तो यहाँ कंसोलिडेशन कर रही है, जैसे ही रिजल्ट अच्छे आए तो ऊपर चली जाएगी, रिजल्ट अच्छे नहीं आए तो यहाँ से ही गिर के ये शेयर, शेयर फिर गिरता हुआ नजर आ सकता है। तो अपनी स्ट्रेटेजी, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करके ही यहाँ पर चीज़ों को ध्यान से सोच के समझ के यहाँ पर करना है। माइक्रो कैप कंपनी है, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की हेल्प लेनी है और हमारी फाइनेंशियल सर्विस का लाभ उठाना है। ये नंबर पे आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और thank you so much, God bless.